नमस्कार दोस्तों, आज बात करते हैं eosinophils eosinophils क्या होता है और ये क्यों टेस्ट कराया जाता है, कौन सी बीमारी के लिए डॉक्टर इस टेस्ट को कंपलसरी कराने के लिए बोलते हैं। तो दोस्तों, मेरा नाम सीवी सिंह और आप देख रहे हैं Rudra Eye and Health Care YouTube channel. तो आज बात करते हैं कि eosinophils, ये बहुत ही महत्वपूर्ण टेस्ट है। Eosinophils sometimes called eosinophils or less community acidophils are a variety of white blood cells and one of the immune system components responsible for combating multicellular parasites and certain infection in vertebrates. Absolute eosinophils count test. Doctor यह टेस्ट करवाने के लिए क्यों कहते हैं? यदि डॉक्टर को आशंका है कि पेशेंट को एलर्जिक बीमारी है, जैसे अस्थमा, त्वचा की एलर्जी या अन्य किसी टाइप की एलर्जी यदि है, तो इस टेस्ट को करने के लिए बोलते हैं। Absolute eosinophils count test. Leukocytes और eosinophils क्या होते हैं? ल्यूकोसाइट्स रक्त में पाई जाने वाली कोशिकाएं होती हैं जो शरीर का बैक्टीरिया, वायरस, पैरासाइट्स और संक्रमण से बचाव करती हैं। Eosinophils काउंट बढ़ने के क्या कारण हो सकते हैं? एलर्जिक बीमारियां, संक्रमण, त्वचा की एलर्जी और अस्थमा। यह टेस्ट कैसे किया जाता है? इस टेस्ट के लिए रक्त का नमूना लिया जाता है। इस टेस्ट से पहले किसी खास तैयारी की आवश्यकता होती है? ऐसा नहीं। इस टेस्ट को कराने के लिए पेशेंट अपने मुताबिक कभी भी ब्लड सैंपल दे सकता है। Eosinophils खास किस्म के ल्यूकोसाइट्स हैं जो शरीर को एलर्जी और पैरासाइट्स से बचाते हैं। Eosinophils काउंट्स कम होने के क्या कारण हो सकते हैं? ज़्यादा तनाव, यदि पेशेंट को औषधि अथवा ड्रग्स बहुत ज़्यादा यदि ले रहे हैं तब eosinophils काउंट्स कम होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। दोस्तों, इस ये टेस्ट एलर्जी की बीमारियों के लिए बहुत ही कंपलसरी है। अगर किसी को एलर्जी की बीमारी है, बहुत ज़्यादा किसी को छींक आते हैं या अस्थमा की प्रॉब्लम रहती है या बॉडी में, शरीर में खुजली की बीमारी कोई है, कोई त्वचा से कोई स्किन एलर्जी है, किसी प्रकार का कोई संक्रमण है, तो फिर ये टेस्ट कराना बहुत ही कंपलसरी है। दोस्तों, अगर ये वीडियो, अगर ये जानकारी यूजफुल अच्छी लगती है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अभी तक इस चैनल पर यदि आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों नमस्कार, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।